चुले बड़ी खबर का रुख करते हैं जैपुर से बड़ी खबर है नंद किशोर बालमी की हत्या का मामला विधाय कमीन कागजी के साथ प्रतिनीदी मंजल ने मुलाकात की है जिला कलेक्टर प्रकाश राजप्रोहिट से मुलाकात कुई है प्रत्मिदी मंजल की और मुलाकात के बाद बृतक के परिजनों को हाथो हाथ सहायता राशी दिलवाई है बृतक के आशुतों को मिलेंगे आज लाग पच्छीस हजार रुपए चार लाग बारा हजार पान सो रुपए की प्रथम किश्ट मुलाकात करके अन्य सरकारी योजनों काब्ली प्रतों के आशुतों को लाब दिया जाएगा अब आरे साथ स्यूग जियाओदीन जुचके जियाओदीन मांगो को लेकर वालमी की समाज की लोग धने पर बैठेते लेकिन विधाय कमीन कागजी ने समझाईश की और धने सो लोगों को उठाय है और साहता भी परिवार को दी है जो पीडित है क्या पूरी जानकारी देखेगा कि नंकिल्चो और वालमी की कुछ दिनों पहले हत्या हुई थी तो कि उसे बास परीजनों के अंदर और उसे वालमी की समाज की लोगों में अपरोच दाजी जो तरकार की तरफ से आर्थिक महुता या पेकर जाशित जी जाना थी वो अब तक नहीं दी जाए जाए बेट गए तो कि यह से विड़ाय कामीन काक्षी तो पूरे मामले का पता लगा तो उन्होंने पर्षिनीजी मंदल से जो वालमी की समाज का उंसे बाच्ची इसकी कमजा इसकर दन्ने से उठाया और चिला को लेक्टर के पास जाने के बात वारता हुई और नतीजा यह रहा कि हाथ ओ हाथ तो हाथ जो मौसा था आठ लाग पच्चिस हजार रुपे का वो स्विकर सरवाया गया जिसमें चार्ड लाग बारह हजार रुपे उन्हों की पत्निक एकाउंट में डलवा दिये गए उन्हें परिलाब जो दिये जाते हैं पूरे मामले में सरकार के ओर से उ बिल्कुल जिया और इसमें क्योंकि आप आर्थिक साहता की बहुत ज़्यादा पीडित परिवार को थी तो वह भी दो किस्तों में एक तो किस्तों दे दी जा चुकी है मुने तो की पत्ती को और एक पुलिस चालान पेश होने के बाद में मिलें कि क्या उसको लेकर जानकार किसमें मामला से एस्टी अस्के अचार ने उस से तुड़ा हुआ है तो कि पहला जो राख्य दी जाती उसकी पहली चीस्तों दे जाएगा जब पुलिस चालान पेश कर देगी तो कि कि पुलिस के चालान पेश करने की नहीं विधायक ने पर्दिंश मंदल के सामने ही ज़ि जो किस्ते वह भी मिल जाएगी साथ ही मुख्य मंतिस हैता को से भी कुछ अन्य जो राशी है वो पर्तक के आशीतों को दिये जाने की बात भी असामना आई है उसको लेकर भी प्रोसेसिंग की जा रही है ठीक है जियो दिन बहुत बहुत शुक्रिया पुरी जानकारी के लि